आज के इस वीडियो में हम लोग बारहवीं कक्षा के अर्थशास्त्र विषय के चैप्टर संख्या सत्ताईस, जिसका नाम है न्यून मांग एवं अतिरेक मांग को ठीक करने के उपाय। इस चैप्टर से पूछे जाने वाले जो महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है उस पर हम लोग परिचर्चा करेंगे। पहला प्रश्न है, न्यून मांग को ठीक करने के राजकोषीय उपाय को लिखें। न्यून मांग को ठीक करने के राजकोषीय उपाय को लिखें। आपका उत्तर होगा, न्यून मांग को ठीक करने के राजकोषीय उपाय निम्नलिखित हैं। नंबर एक, सार्वजनिक व्यय में वृद्धि करना चाहिए। नंबर दो, कर अर्थात टैक्स के भार में कमी करना चाहिए। नंबर तीन, सार्वजनिक ऋण में कमी करनी चाहिए। नंबर चार, घाटे का बजट बनानी चाहिए। दूसरा प्रश्न है, न्यून मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय को लिखें। न्यून मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय को लिखें। आपका उत्तर होगा, न्यून मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय निम्नलिखित हैं। नंबर एक, बैंक दर में कमी करना चाहिए। नंबर दो, खुले बाजार में केंद्रीय बैंक द्वारा प्रतिभूतियों को खरीद कर। नंबर तीन, नगद कोष अनुपात में परिवर्तन करना चाहिए। नंबर चार, तरलता अनुपात में कमी करना चाहिए। नंबर पाँच, ऋण की सीमांत आवश्यकता मार्जिन में कमी करना चाहिए। नंबर छः, साख राशनिंग को समाप्त करके। नंबर सात, प्रत्यक्ष कार्यवाही के द्वारा। नंबर आठ, नैतिक दबाव के द्वारा। तीसरा प्रश्न है, अतिरेक मांग को ठीक करने के राजकोषीय उपाय को लिखें। आपका उत्तर होगा, अतिरेक मांग को ठीक करने के राजकोषीय उपाय निम्नलिखित है। नंबर एक, सार्वजनिक व्यय में कमी करना चाहिए। नंबर दो, जनता पर कर का भार बढ़ा देना चाहिए। नंबर तीन, सार्वजनिक ऋण में वृद्धि करनी चाहिए। नंबर चार, बचत का बजट निर्माण करना चाहिए। चौथा प्रश्न है, अतिरेक मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय लिखिए। अतिरेक मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय लिखिए। आपका उत्तर होगा, <clears throat> अतिरेक मांग को ठीक करने के मौद्रिक उपाय निम्नलिखित हैं। नंबर एक, बैंक दर में वृद्धि करनी चाहिए।
नंबर दो, केंद्रीय बैंक के द्वारा खुले बाजार में प्रतिभूतियों की बिक्री करनी चाहिए। नंबर तीन, नगद कोष अनुपात में वृद्धि करनी चाहिए। नंबर चार, तरलता अनुपात में वृद्धि करनी चाहिए। नंबर पाँच, ऋण के सीमांत मार्जिन में वृद्धि करनी चाहिए। नंबर छः, साख राशनिंग को बढ़ावा देना चाहिए। पांचवा और अंतिम प्रश्न है, राजकोषीय नीति तथा मौद्रिक नीति में अंतर लिखें। राजकोषीय नीति तथा मौद्रिक नीति में अंतर लिखें। आपका उत्तर होगा, राजकोषीय नीति और मौद्रिक नीति में निम्नलिखित अंतर है। नंबर एक, राजकोषीय नीति का संबंध सार्वजनिक आय व्यय एवं ऋण से है, जबकि मौद्रिक नीति का संबंध मुद्रा की पूर्ति एवं साख की उपलब्धता से है। दूसरा अंतर है, राजकोषीय नीति का निर्धारण सरकार का वित्त मंत्रालय करती है, जबकि मौद्रिक नीति का निर्धारण केंद्रीय बैंक करता है। तेरह अर्थशास्त्र चैप्टर संख्या सत्ताईस के महत्वपूर्ण लघु उत्तरीय और दीर्घोत्तरीय प्रश्नों का उत्तर। धन्यवाद। अगले चैप्टर में अगले प्रश्न को लेकर आएंगे।